Bear with me because आज क्लास थोड़ी सी लंबी होने वाली है, इसलिए ज़्यादा टाइम ज़ाया नहीं करते। Let's get started. Okay, so welcome back, welcome back. आज हम सीखने वाले हैं BRUSH TOOL को, और BRUSH TOOL नाम से पता चल रहा है कि आप स्पेसिफिक पिक्चर के एरिया को brush कर सकते हैं और फिर उसके ऊपर अपने मर्ज़ी का आ, आप सैचुरेशन यूज़ कर सकते हैं, उस पर आप एक्सपोजर सेट कर सकते हैं। आपके पास Basic टैब वाले सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं अगर आपने उस स्पेसिफिक एरिया को brush यूज़ करते हुए सेलेक्ट कर लिया। और इसकी ज़्यादा बेहतर डेमोन्स्ट्रेशन मैं आपको करता हूँ, तो आप आ जाइए स्क्रीन पर। ओके, सो अगर हम अपनी टॉप रो पर जाएं जहाँ पर क्रॉप टूल और बाकी टूल्स आपको मिलते हैं, तो ठीक आखिर में आपके पास यहाँ पे BRUSH TOOL आ रहा है। अब आपने इस BRUSH TOOL पे क्लिक करना है और जैसे ही आपने क्लिक किया, अगर आप, आप पिक्चर पर आते हैं तो ये आपका जो माउस है इसने अपनी शेप, यानी ये जो कर्सर था इसने अपनी शेप चेंज कर लिया और ये जो राउंडेड शेप है यही BRUSH TOOL है। अब आपके पास ये जितने भी ऑप्शंस हैं ये मैंने आपको ऑलरेडी Basic टैब के अंदर बताए हुए हैं, तो अगर आपने Basic टैब की क्लास नहीं ली तो ठीक यहाँ ऊपर मैं लिंक दे रहा हूँ, आप वो क्लास ले लीजिएगा, आपको बेहतर समझ आएगी। अब हमारे पास जो मेन BRUSH TOOL है हाँ वो यहाँ पर आता है, ये brush जहाँ पे लिखा हुआ है। अब आपके पास ए, बी एंड इरेज का ऑप्शन है। सो ए और बी एक्चुअली करता ही है कि अगर आपको इस पिक्चर में दो तरह का काम करने हैं, आपको एक छोटा brush चाहिए और उसकी सेटिंग्स दूसरी हों और एक और brush चाहिए जिसकी सेटिंग्स कुछ और हों, तो आप इन दोनों के बीच स्विच कर सकते हैं। अगर मैं चाहता हूँ कि ए छोटा brush हो तो मैं उसका साइज़ इतना रख रहा हूँ कि वो यहाँ पर इतना सा brush है, और मैं चाहता हूँ कि बी का साइज़ बड़ा हो और उसका साइज़ अब इतना है और उसका फेदर भी ज़ीरो हो पिक्चर में हमें यूज़ करने के लिए, और उस पिक्चर में हम इन दो ब्रशेज़ को यूज़ करना चाह रहे हैं, तो मैं इन दोनों के बीच स्विच कर सकता हूँ। अब ये मेरे लिए मसला होगा कि यार मैं आके पहले ए से काम करना चाह रहा हूँ, ए को पकड़ूँ, उसके बाद दोबारा बी को आके क्लिक करूँ। तो आपके पास एक बहुत आसान तरीका है, अगर आप अपनी शिफ्ट की कीबोर्ड पर देखें तो उसके साथ फॉरवर्ड स्लैश की होगी, अगर आप उस पर एक बार क्लिक करें तो आप इन दोनों ब्रशेज़ के बीच में जंप करेंगे। ये देखें ये जंप हो रहा है। और अब इस brush का कोई इफ़ेक्ट हमने अप्लाई कर दिया, अगर मैं एक्सपोजर ज़ीरो कर दूं और मैंने brush का इफ़ेक्ट अप्लाई कर दिया यहाँ पर, और मैं चाह रहा हूँ कि इस इफ़ेक्ट को अब मैं डिलीट करना चाह रहा हूँ, तो यहाँ पर इरेज़ का ऑप्शन है, आपने इरेज़ पर आके क्लिक किया, आपको साइज़ भी मिल जाएगा इरेज़र का, फेदर भी मिल जाएगा और फ्लो भी मिल जाएगा। लेकिन इसका भी एक आसान तरीका है कि अगर आप इसी brush पर हैं और यहाँ पर जाए बगैर आप इसको डिलीट कर लें, तो उसका आसान तरीका ये है कि आपने क्लिक करना है alt if you have a PC Windows और ऑप्शन की if you have a Mac. आपने प्रेस किया और अब ये आप देख रहे हैं कि सर्कल के बीच में एक नेगेटिव बन गया है पॉजिटिव की जगह साइन, जिसका मतलब है कि ये अब इरेज कर रहा है। आपने इस पर क्लिक करना है और इसने दोबारा इसको इरेज कर दिया। ये याद रखने की ज़रूरत है कि ये इस पॉइंट को ख़त्म नहीं करेगा, इस brush का जो पॉइंट था वो उधर ही रहेगा, इसने खाली इरेज कर दिया जो इस brush का इफेक्ट था सारा। तो अगर आपको इस पॉइंट को डिलीट करना है तो इस पॉइंट पे क्लिक करके डिलीट की को प्रेस करना होगा। अब आपने, अ, साइज़ को तो समझ लिया, फेदर को समझते हैं। तो आप यहाँ अगर माउस को देखें, हमारे अगर इस कर्सर की जो शेप चेंज हुई है, इसमें आप देखें दो सर्कल्स हैं। मैंने आपको पिछली video में भी समझाया था कि जो बाहर वाला सर्कल है और अंदर वाला सर्कल है, इसके दरमियान में जितना एरिया है वो फेदर है, यानी बाहर से आहिस्ता आहिस्ता होता हुआ वो पिक्चर को इसके साथ ब्लेंड कर रहा है। यानी अगर मैं इस वक्त इतने फेदर के साथ एक लाइन बनाता हूँ और मैं फेदर ज़ीरो करके एक लाइन बनाता हूँ तो ये आप देख रहे हैं ये कितनी सख्त और रिजिड सी लाइन है, और ये आप देख रहे हैं कितनी ब्लेंड होती हुई लाइन है, बाहर से ब्लेंड होती हुई आ रही है। तो ये होता है फेदर। अब एक और चीज़ हमारे पास उसके बाद है फ्लो। तो मैं सबसे पहले ऑल्ट की को प्रेस करके इन दोनों को इरेज करता हूँ और अब मैं आपको समझाता हूँ कि फ़्लो क्या करता है। अगर मैं फ़्लो को इस वक्त 50% पे रख देता हूँ और अब मैं एक लाइन बनाता हूँ तो ये आप देख रहे हैं कि ये लाइन बहुत, अ, कुछ ऐसा लग रहा है जिस तरह अगर मैं पेन की मिसाल लूँ तो पेन में थोड़ी थोड़ी इंक निकल रही होती है, और अगर मैं इसको 100 कर दूँ और अब मैं अगर लाइन बनाऊँ तो आप देख रहे हैं कि पेन की जो इंक है वो फुल है इसमें। अब फ़्लो की अच्छी बात यह है कि अगर आपने 50% फ़्लो रखा है और आप चाह रहे हैं कि आप एक्सपेरिमेंट करना चाह रहे हैं उसके साथ ऊपर ऊपर, तो आप दोबारा फ़्लो के ऊपर क्लिक करें तो ये ऊपर जिस तरह लेयर्स काम करती हैं इस तरह लेयर बनाता जाता है। तो आप बिल्कुल वैसी आप ले सकते हैं शेप जितना आप ज़्यादा इसको ऊपर अप्लाई करेंगे। अभी मैं ऑल्ट की को प्रेस करके इसको भी रिमूव कर रहा हूँ। डेंसिटी बेसिकली इसी तरह काम करता है। अगर मैं आपको डेंसिटी ज़ीरो करके दिखाऊं तो कम करके, तो आप देख रहे हैं कि ये बहुत इफेक्ट कम हो गया और बिल्कुल नज़र नहीं आ रहा। मैं 50% करके दिखाऊं तो ये अब आपको थोड़ा थोड़ा नज़र आ रहा है, और अगर मैं 100 करके दिखाऊं तो ये आपको पूरा, तो डेंसिटी करता ही है, मैं इस फ्लो को 100 कर देता हूँ। तो डेंसिटी करता ही है कि वो उसको या बहुत ख़त्म कर देता है या उसको वो ज़्यादा रखता है। वो फ्लो की तरह कुछ पॉइंट्स में लाते हुए इंक कम या ज़्यादा नहीं करता। और डेंसिटी यूजुअली आप 100 पर ही रखते हैं, but it's totally up to you. आप, अ, मैं ऑल्ट की पे प्रेस करके इन सब को ज़ीरो कर रहा हूँ। अब उसके बाद हमारे पास एक और ऑप्शन है यहाँ पे ऑटो मास्क का, और ये पूरी की पूरी कॉम्पोजिशन मैंने इसी वजह से photoshop पर बनाई ताकि मैं आपको ऑटो मास्क समझा सकूँ। अब अगर मैं यहाँ पर ठीक एक लाइन बनाता हूँ तो ये आप देख रहे हैं कि ये दोनों जगहों पर आ रही है, ये यहाँ पर भी आ रही है, इस लेयर पर भी आ रही है। जिसका मतलब ये है कि अगर रियल वर्ल्ड के अंदर यहाँ पे स्काई है और यहाँ पर आपकी कोई बिल्डिंग है तो ये उन दोनों पर इफेक्ट करेगा। और ये मैंने एक्सपोजर डाउन सिर्फ इस वजह से किया हुआ है ताकि आपको बेहतर समझ आ सके। अब अगर मैं ऑटो मास्क ऑन करता हूँ, सबसे पहले तो मैं इस पूरे को डिलीट कर देता हूँ और अब मैं ऑटो मास्क ऑन किए हुए ये जो मेरा प्लस का साइन है इसको मैं दूसरी तरफ नहीं जाने देता, मैं भी वाइट पोर्शन पर रह के नीचे की तरफ प्रेस करता हूँ। तो ये आप देखें कि ये दूसरी तरफ लाइन नहीं बना रहा, इसने सारा का सारा इफेक्ट इसी लेयर पे किया। लेकिन जैसे ही मैं प्लस को इस लेयर से दूसरी लेयर पे लेके जा, ये देखें इसने अब इस पर इफेक्ट करना शुरू कर दिया। तो अगर फॉर एग्जांपल हम स्काई की सैचुरेशन बढ़ाना चाह रहे थे और यहाँ पर स्काई था तो हमने ऑटो मास्क ऑन करना है और स्काई पर ही काम करना है। लेकिन स्काई से अगर हम हल्का सा भी मूव करके बिल्डिंग की तरफ चले गए तो फिर वो सैचुरेशन उस पर भी अप्लाई होगी। इसलिए ये आपको आ, समझना ज़रूरी है कि मास्किंग किस तरह काम करती है। अब अगर आपने यहाँ पर एक आ, लाइन बना दी तो आपके पास कुछ और ऑप्शंस भी हैं। आपके पास यहाँ पर रेंज मास्क पर अगर आप आ जाएं तो आपके पास कलर का ऑप्शन है और ल्यूमिनेंस का ऑप्शन है। अब ये किस तरह काम करता है मैं समझाता हूँ। तो आप जब कलर पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर ये आई ड्रॉपर मिलेगा। अब ये आई ड्रॉपर करता ही है कि इसमें से जिस लेयर पर आप चाहते हैं कि जिस कलर के ऊपर काम रहे brush का, आपने उस पर क्लिक करना है। मैं चाहता हूँ कि यार इस वाले पर काम रहे, बाकी इन दो पर जो भी brush का इफेक्ट है वो ना रहे। तो मैं ठीक यहाँ पर आके क्लिक करूँगा और ये देखें इन दोनों पर से इसका इफेक्ट ख़त्म हो गया है। लेकिन आप देख रहे हैं क्योंकि ये डार्कर सरफेस मैंने चूज़ की थी तो ये भी हल्की सी डार्क सरफेस है जिसकी वजह से यहाँ पर हल्का हल्का इफेक्ट शो हो रहा है, वाइट से बिल्कुल ख़त्म हो गया। अगर मैं चाहता हूँ यहाँ से भी बिल्कुल ज़ीरो हो जाए तो मैं ठीक इस स्लाइडर को आके मूव करूँगा। अगर मैं इसको पीछे की तरफ मूव करूँ तो आप देखें कि मैंने अमाउंट ज़ीरो की तो वो इस लेयर से भी बिल्कुल चला गया और वो सिर्फ और सिर्फ इस डार्क कलर पर रह गया और बाकी दोनों लाइटर कलर से मूव हो चुका है। ओके, सो अब आप चाह रहे हैं कि आप इस जो आपने आई ड्रॉपर का इफेक्ट डाला है आप इसको रिमूव कर दें, तो आपने alt if you have a PC, Windows और option key if you have a Mac, आपने ऑल्ट को प्रेस करना है, आपकी ये कर्सर सीजर में बन जाएगा। उसके बाद ठीक है आपने इधर आके इस पर क्लिक किया और ये देखें उसका इफेक्ट सारे का सारा रेंज मास्क जो कलर का इफेक्ट था वो रिमूव हो गया। अब एक और है हमारे पास ऑप्शन ल्यूमिनेंस का। अब ल्यूमिनेंस भी कुछ ऐसे ही काम करता है। कलर का फ़ायदा यह है कि कलर को आप यूज़ कर सकते हैं स्काई के लिए या बहुत कलरफुल एरियाज़ के लिए। इस वक्त मैं आपको यहाँ पे डेमोन्स्ट्रेट करूँ, यहाँ पे भी तीन कलर्स हैं। तो उसी तरह हम ल्यूमिनेंस पे आते हैं। अब ल्यूमिनेंस करता यह है कि आपको यहाँ पर डिफरेंट ल्यूमिनेंस नज़र आ रही है इन सारी लेयर्स के अंदर। आपको पता चल रहा है ज़्यादा लाइट वाली है, ये फिर उससे डार्क है और ये सबसे डार्क है। इसी तरह जिस तरह आपने एक पिक्चर ली होगी, स्काई ज़्यादा ब्राइट होगा, नीचे एरिया ज़्यादा डार्क होते जाएंगे। तो अगर मैं रेंज मास्क को ठीक यहाँ से यानी राइट साइड से मूव करूँ तो ये ल्यूमिनेंस वाले जितने एरियाज़ पर मास्क मौजूद है ये उधर छोड़ेगा मास्क, यानी ये वाले एरियाज़ जो ब्राइटर हैं और जो डार्कर एरियाज़ हैं उससे मूव करेगा। लेकिन ये अभी भी इस एरिया पर है, ये दरमियान वाले पोर्शन में, और ब्राइटर एरिया पर भी है। तो मैं इस स्मूथनेस को अगर आके बैक की तरफ ले जाऊं तो अब ये इस एरिया से भी ख़त्म हो गया और सिर्फ सबसे ज़्यादा ब्राइट एरिया पर इस brush का काम रह चुका है। ठीक उसी तरह अगर मैं यहाँ से, यानी मैं राइट साइड से इसको मूव करते हुए लेफ़्ट साइड पर इस पॉइंट को लेकर जाऊँ तो आप देख सकते हैं सिर्फ और सिर्फ डार्कर एरियाज़ पर अब इसका इफ़ेक्ट रहेगा और जितने लाइट वाले एरियाज़ हैं उस पर इसका इफ़ेक्ट ख़त्म हो जाएगा और इसी वजह से इसको ल्यूमिनेंस कहते हैं। अब मैं इसको ऑफ कर रहा हूँ मास्क को और ये दोबारा से लेयर अपनी जगह पर आ गई है। अब अगर आप मल्टीपल लेयर्स के साथ काम करें, यानी आपने ये वाली लेयर बना दी, ये वाली बना दी, उसके बाद आप न्यू लेते हैं और आप न्यू लेने के बाद एक और भी लेयर बना देते हैं, या आप चाहते हैं कि अब ये नेगेटिव माइनस, ये माइनस फोर है या नेगेटिव फोर है और आप चाह रहे हैं कि अब आप नेगेटिव थ्री पर काम करें, तो आप यहाँ से न्यू पर दोबारा क्लिक करेंगे और अब आपके पास एक और बन जाएगी, आपके पास एक और टूल आ जाएगा और आपने उसको फिर यहाँ पर थ्री पर लाना है और आप उस पर काम कर सकते हैं। याद रखिएगा, अगर मैं ये सोचता हूँ कि अब मैं आकर इसको मूव करके एक और लाइन बनाऊँगा तो ऐसा नहीं है, वो डायरेक्ट इस पर इफ़ेक्ट होगा। यानी मैं अगर एक और लाइन बना रहा हूँ नया न्यू टूल लिए बगैर, तो वो इसी टूल पर काम कर रहा है, ये याद रखिएगा। तो इस टूल पर जितना काम हुआ होगा वो सारे का सारा देखें इससे इफ़ेक्ट होगा, ये आपने याद रखना है, इसलिए आपने न्यू पर आगे क्लिक करना है। अब अगर इस तरह की आप बहुत सारी लेयर्स पर काम कर रहे हैं, मैं लेयर्स इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि photoshop में लेयर्स होती हैं, यहाँ पर लेयर्स नहीं होती हैं, बट अगर मैं इस टूल के इतने सारे पॉइंट्स पर काम कर रहा हूँ, और अक्सर ऐसा होता है कि एक जगह पर बहुत ज़्यादा पॉइंट्स बन जाते हैं और वहाँ पर आप काम नहीं कर पा रहे होते, यानी अगर मैं ठीक कोई बहुत बारीकी और मैं यहाँ पर एक और बनाना चाह रहा हूँ मास्क, लेकिन मैं वो नहीं बना पा रहा क्योंकि जैसे ही मैं करीब आ रहा हूँ तो ये फिंगर्स सी आ रही है और ये नहीं करने दे रहा मुझे। तो उसका जो आसान तरीका है वो ये है कि आपने एच की को प्रेस करना है। जैसे ही आपने एच को प्रेस किया ये सारे पॉइंट्स गायब हो जाएंगे, जिसका मतलब ये ये काम तो इस पर रहेगा लेकिन वो पॉइंट्स नज़र नहीं आएंगे। तो मैं दोबारा ठीक इस जगह पर आके और काम कर सकता हूँ और ज़्यादा, क्योंकि अब यहाँ पर वो पॉइंट शो नहीं हो रहा। और दोबारा मैंने एच प्रेस किया तो अब देखें ये दोबारा से शो हो रहा है। उसके अलावा अभी मैं इस पूरे को रीसेट कर देता हूँ और मैं एक और चीज़ देखना चाहता हूँ कि यार मैं अगर ये मैंने एक लाइन बनाई हुई है और मैं चाह रहा हूँ कि यार मुझे पता हो, या मैं इसको बिल्कुल ज़ीरो कर देता हूँ। अब मुझे नहीं पता कि ये जो मैंने ओवरले बनाई है इसने कहाँ कहाँ काम किया, क्योंकि मैंने यहाँ से सेटिंग्स नहीं छेड़ी हुई। ठीक है, मैंने सैचुरेशन को भी ज़ीरो कर दिया। तो उसके लिए मैं क्या कर सकता हूँ, मैं प्रेस करूँगा ओ को। जैसे ही मैंने ओ को प्रेस किया, ये जितना लाल एरिया है, ये लाल एरिया ये बता रहा है कि यहाँ यहाँ पर काम हुआ है। अब एक और तरीका आपके पास उसका ये है कि ठीक स्क्रीन पे नीचे अगर आप आ जाएं तो यहाँ पे लिखा हुआ है शो सेलेक्टेड मास्क ओवरले। अगर मैं इस पर क्लिक करूँ तो ये फिर मुझे उस ओवरले को दिखा रहा है। और अगर आप यहाँ साइड पर आ जाएं तो ये वही पॉइंट्स है जो मैंने आपको एच बताया था। एच आपको ऑटो और नेवर के दरमियान में स्विच करवाता है। तो अगर मैं एच पर क्लिक करता हूँ, मैं अभी नेवर पर जा रहा हूँ, और नेवर से ये होगा कि मैंने फिर आ, वही लाइंस ड्रॉ की और आप देख सकते हैं कि कोई पॉइंट शो नहीं हो रहा जहाँ से लाइन ड्रॉ हुई है। और अगर मैं दोबारा एच प्रेस करता हूँ तो अब ये शो हो रहा है। तो आपने देखा नीचे ये ऑटो पर कन्वर्ट हो गया। तो ये जो है पॉइंट ये ऑटो और नेवर पर कन्वर्ट होता है अगर आपने एच प्रेस किया। ऑलवेज का मतलब ये है कि हमेशा ये पॉइंट शो होगा, चाहे आप बाहर हैं स्क्रीन से या स्क्रीन पे अंदर हैं। जिसके अलावा अगर सिलेक्टेड है तो सिलेक्टेड पर ये होगा कि आपने डिफरेंट पॉइंट्स बना लिए। मैं न्यू ले रहा हूँ लेयर, मैंने एक और लेयर बना ली, मैंने एक और पॉइंट बना लिया, मैं फिर न्यू ले रहा हूँ, मैंने एक और पॉइंट बना लिया। और अगर मैंने आखिर में सेलेक्ट इस वाले को किया है तो अब यहाँ पर सिर्फ सेलेक्टेड शो होगा, यानी ये वाला, बाकी सारे शो नहीं होंगे। मैं ज़्यादातर ऑटो या नेवर पर ही रहता हूँ। इस वक्त मैं ऑटो पर आ रहा हूँ और मैं इसको रीसेट कर रहा हूँ। यहाँ तक आपने पूरा BRUSH TOOL समझ लिया है। अगर आपको ये वाले सारे ऑप्शन समझने हैं तो आप क्लास देख लीजिएगा। आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मुख्तलिफ लग रहा होगा, इसको मोरे कहते हैं। अब ये नाम थोड़ा अजीब है, I know, but what it does कि आपके पास अक्सर ऐसे मौके आते हैं जब एक पिक्चर होती है किसी बंदे के लिए भी और उसके कपड़ों के ऊपर ऑरेंज या ग्रीनिश सी लाइंस आ रही होती हैं, तो ये उसको रिमूव करने के लिए होता है। इस वक्त मेरे पास वो पिक्चर नहीं है आपको शो करने के लिए। आपको इधर एक और चीज़ याद रखने की ज़रूरत है कि अगर आप चाह रहे हैं कि ये लाइन आपसे थोड़ी सी टेढ़ी लग रही है, थोड़ा आगे पीछे हो रही है, और आप चाह रहे हैं कि एक बिल्कुल स्ट्रेट लाइन लगे, तो आपने शिफ्ट की को प्रेस करना है और उसके बाद माउस को ड्रैग करना है। ये अब आप देख रहे हैं कि मैं जितना भी इसको मूव कर रहा हूँ ऊपर या नीचे, ये मूव नहीं हो रही और ये बिल्कुल स्ट्रेट जा रही है। तो अगर आपको स्ट्रेट लाइन बनानी है तो आप शिफ्ट की को प्रेस करके आपने इस BRUSH TOOL को मूव करना है। अगर मैं इसको ऊपर से नीचे लाना चाह रहा हूँ तो मैं ऊपर से नीचे लाते हुए शिफ्ट की को प्रेस कर लूँगा और अब ये जितना भी मैं साइड पे मोड़ूँ मूव नहीं होगा और ये एक परफेक्टली स्ट्रेट लाइन मुझे देगा। अब मैं ठीक यहाँ पर आ रहा हूँ और मैंने एक पिक्चर सेलेक्ट की हुई है आपको ये डेमोन्स्ट्रेट करने के लिए, और मैंने इस पिक्चर पे क्लिक किया। ये वही पिक्चर है जो आपने शायद पिछली क्लास में भी देखी थी। अब ये पिक्चर परफेक्ट एग्जांपल है कि मैं चाह रहा हूँ कि बाकी पूरी की स्क्रीन पे कहीं पर भी एक्सपोजर या कोई सेटिंग ख़राब ना हो, लेकिन मुझे सिर्फ इसमें लाइट शो करनी है कि ज़्यादा लाइट आ रही है यहाँ से, क्योंकि इस वक्त ये डल डल लग रहा है। तो मैं क्या कर सकता हूँ कि मैं इसको जूम करूँगा, मैंने BRUSH TOOL लिया हुआ है, मैं इसका फेदर बढ़ा रहा हूँ। मैं फेदर इसका अराउंड फिफ्टी परसेंट रख लेते हैं, बल्कि हंड्रेड नहीं, इसको ऐसा करते हैं हम सेवेंटी परसेंट इसका मैंने फेदर रखा हुआ है। उसके बाद मुझे इसकी ब्राइटनेस ज़्यादा करनी है, इसकी सैचुरेशन भी ज़्यादा करनी है और मुझे इसका टेम्परेचर भी ज़्यादा करना है। अब मैंने ये सब करने के बाद यहाँ पर आके brush करना शुरू करूँगा और यहाँ पे थोड़ा सा टाइम लगेगा, इसलिए इसको मैं स्पीड अप करने वाला हूँ आपके लिए video में, ताकि आपको सारा इतना टाइम ना लगे, बट आप समझ जाएंगे।
और ये हमने अपना BRUSH tool इस पर अप्लाई कर दिया। अब आप ये देख सकते हैं कि BRUSH tool का साइन भी इधर आ रहा है। अब अगर आपने देखना है कि ये पहले कैसी थी पिक्चर, तो ठीक इस पॉइंट पर मैं आऊँगा और मैं यहाँ पे इसको क्लिक करूँगा तो ये आप देख सकते हैं ये बिफोर था और इस वक्त ये आफ्टर है। तो अब ये मुझे इस पिक्चर में फ़ायदा हुआ कि ये ज़्यादा नेचुरल लग रही है और ऐसा लग रहा है कि अंदर लाइट है और बहुत ज़्यादा लाइट है, जबकि अगर मैं इसको कम करूं तो ये ऐसा है। अब मैं चाहूँ तो मैं इसको और ज़्यादा बढ़ा सकता हूँ अपनी मर्ज़ी से, क्योंकि मैंने पूरे का पूरा ब्रश तो इस पर अप्लाई कर दिया है। तो मैं इसको यहाँ पर और ज़्यादा, जो कि बहुत बुरा लग रहा है, आई थिंक, अ, इतना, इतना काफ़ी है। उसके अलावा मैं टेम्परेचर इसका बढ़ा सकता हूँ, यानी और इसको येलो टोन दे सकता हूँ। फिर मुझे लग रहा है कि यहाँ पर आके थोड़ा सा काम और किया जा सकता है। तो अब देखें मैंने इस पर आके थोड़ा सा काम कर दिया, क्योंकि मैंने उसी ब्रश को यूज़ किया हुआ है और ये मैंने आके इस पर काम किया। अब ठीक यहाँ पर भी मुझे लग रहा है थोड़े से काम की ज़रूरत है, तो इस तरह मैंने काम कर लिया। और ये था इसका बिफोर और ये था आफ्टर। अब आफ्टर कितना अच्छा लग रहा है। और ये इसी तरह आप इन सारे स्लाइडर्स को यूज़ करके अपनी पिक्चर को जिस तरह का इफेक्ट देना चाहें वो दे सकते हैं। अब मैं इसकी जगह और भी ऑप्शंस यूज़ कर सकता था, लेकिन मैं नहीं चाह रहा था कि ब्लैक एरिया या और पोर्शन इफेक्ट हो। मैं सिर्फ चाह रहा था कि ये सिर्फ, अ, जितना ग्लास वाला एरिया है वो सारा इफेक्ट हो, और ये इफेक्ट हो चुका है। और यहाँ पर हमारा BRUSH tool ख़त्म हो गया है। मुझे उम्मीद है कि आपको कुछ ना कुछ नया सीखने को मिला होगा। अगर कुछ भी नया सीखने को मिला है, क्लास अच्छी लगी तो a sub to this channel would be incredible. मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो के अंदर। क्लास थोड़ी लंबी हो गई, आई नो, सिखाना था ना, बट अपना ख्याल रखिएगा तब तक। Until next time, peace.